Hello everyone, welcome to my channel nursing with Khushi. So आज मैं शो कर रही हूँ आपको Foundation of Nursing की फ़ाइल कैसे बनाई जाती है। ठीक है, सो ये मेरी फ़ाइल का कवर है, मुझे बहुत पसंद है। सो फ्रंट पेज पे कॉलेज का नाम, year, nursing foundation, submitted date, submitted to, submitted by, teacher signature, ऐसे करके आपको फर्स्ट पेज तैयार करना है। नेक्स्ट पेज पे आपको इंडेक्स बनाना है। हमें 25 प्रोसीजर बनाने थे, आपको जितने बनाने हो उतने आप बना सकते हैं। सो, इसमें मैंने लिखे हैं अंदर medical asepsis, surgical asepsis, personal protective equipment, hot fomentation, sitz bath, nasal cannula, cold sponging, oxygen mask, nasal catheter, bed and bed making, care of dentures, care of hands and feet, care of eyes and nose and ear, comfort device, admission procedure, transfer procedure, discharge procedure, care of genitalia, pediculosis treatment, hair wash, vital sign, care of pressure ears, care of hair, biomedical waste and CPR. So ये कुछ प्रोसीजर है जो मैंने अपनी फ़ाइल में बनाए हैं। नेक्स्ट पेज पे आपको एक्नॉलेजमेंट लिखना है। सो, मैंने ये एक्नॉलेजमेंट लिखा है, आप भी ऐसे एक्नॉलेजमेंट लिख सकते हैं। अपना नाम एंड टीचर का नाम चेंज करके, सब्जेक्ट चेंज करके। ओके, फर्स्ट है हमारा medical asepsis, submitted to, submitted by. पहले मैंने डेफिनेशन लिखी है, फिर हैंड वॉशिंग लिखा है मैंने, उसकी डेफिनेशन, प्रोसीजर लिखा है। ठीक है, उसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा है simple hand asepsis, uses of alcohol hand rub, uses of antiseptic hand wash. Next है हमारा surgical asepsis, submitted to, submitted by. पहले लिखिए definition, surgical hand washing, scrub, purpose and equipments लिखे हैं इसके, इसको ब्लैक पेन से मार्क करना है। उसके बाद मैंने यहाँ पे प्रोसीजर लिखा है।
नेक्स्ट है हमारा personal protective equipment submitted to submitted by. इसमें मैंने डेफिनेशन लिखी है, टाइप्स ऑफ पीपीई किट लिखा है, ग्लव्स के बारे में लिखा है पहले मैंने। आप लोग चाहें तो इसके डायग्राम्स भी बना सकते हैं या पेस्ट भी कर सकते हैं प्रिंट आउट निकाल के। नेक्स्ट मैंने लिखा लिखा है गाउन एंड एप्रन्स। नेक्स्ट मैंने लिखा है इसमें mask, eye protection, face shield. Next मैंने लिखा है uses and techniques of wearing and removing PPE kit. उसके बाद मैंने उसका प्रोसीडर लिखा है। फिर मैंने लिखा है procedure of removing PPE kit, procedure of wearing the gloves. पहले डेफिनेशन लिखी, उसके बाद उनको रिमूव करने का तरीका लिखा है मैंने इसमें। नेक्स्ट है हमारा hot formation, submitted to submitted by, definition लिखा है, पर्पस लिखा है, इक्विपमेंट्स लिखे हैं। आप चाहे तो इक्विपमेंट्स की भी ड्राइंग कर सकते हैं या पेस्ट कर सकते हैं प्रिंट आउट निकाल के। नेक्स्ट मैंने उसके प्रोसीडर लिखे हैं सारे। सो, यहाँ ख़त्म होता है हमारा हॉट फॉर्मेशन। नेक्स्ट है हमारा sitz bath, submitted to submitted by. फिर उसकी डेफिनेशन लिखी है हमने सिट बाथ की, पर्पस लिखा है सिट बाथ का, सॉल्यूशन यूज़ लिखा है। फिर उसके बाद हमने यहाँ पे प्रोसीडर्स लिखे हैं। नेक्स्ट है हमारा O two inhalation by nasal cannula, submitted to submitted by, definition लिखी है हमने। उसके बाद प्रोसीडर लिखे है हमने। आपका एक प्रोसीडर थ्री टू फोर पेजेस का होना चाहिए। सबकी आप ड्राइंग्स बना सकते हैं एंड प्रिंट आउट निकाल के पेस्ट कर सकते हैं अट्रैक्टिव के लिए। फिर मैंने इसके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस भी लिखे हैं। नेक्स्ट मैंने लिखा है cold sponging, submitted to submitted by. फिर मैंने इसका डेफिनेशन दिया है, इसके पर्पसेस दिए हैं। फिर मैंने इसका प्रोसीजर लिखा है पूरा।
नेक्स्ट है हमारा O T inhalation, O two inhalation by oxygen mask. So पहले हमने लिखा है डेफिनेशन, उसको अच्छे से डिफाइन किया है। इसके बाद मैंने प्रोसीजर लिखा है, एडवांटेजेस लिखे हैं, इसके बाद डिसएडवांटेजेस लिखे हैं। नेक्स्ट लिखा है O T inhalation by nasal catheter, definition लिखा है इसका, प्रोसीजर लिखा है इसका। नेक्स्ट है हमारा beds and bed making, submitted to submitted by, definition, purpose of bed making, types of beds, principles of bed making, types of bed making. अब उसको एक्सप्लेन किया है अच्छे से। पहले लिखा है ओपन बेड, उसके पर्पसेस लिखे हैं, ओपन बेड का प्रोसीजर लिखा है। Nursing Foundation की फ़ाइल को हम Practical File भी बोलते हैं। नेक्स्ट इसमें हमने लिखा है क्लोज्ड एंड अनऑक्यूपाइड बेड, उसकी डेफिनेशन, पर्पस, उसके बाद हमने इसके प्रोसीजर लिखे हैं। Practical File में फ़ोटोज़ होती हैं तो और अट्रैक्टिव एंड ब्यूटीफुल लगता है। आपकी ड्राइंग अच्छी है तो आप ड्रॉ भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा ऑक्यूपाइड बेड, उसकी डेफिनेशन एंड पर्पस। उसके बाद लिखा है हमने प्रोसीजर। नेक्स्ट है हमारा ऑपरेशन बेड, उसकी डेफिनेशन एंड पर्पस। उसके बाद लिखा है हमने उसके प्रोसीजर।
नेक्स्ट है हमारा post operative bed, definition, purpose. Next है प्रोसीजर। सब बेड के अलग अलग प्रोसीजर होते हैं, इसलिए मैंने अलग अलग उन्हें मेंशन किया। नेक्स्ट है कार्डियक बेड, इसका definition, purpose and procedure. Next है हमारा blanket and therapeutic bed, definition, purpose and procedure. Next है हमारा एम्पुटेशन बेड, इसका डेफिनेशन, पर्पस। नेक्स्ट है हमारा प्रोसीजर। नेक्स्ट है हमारा फ्रैक्चर बेड का definition, purpose and procedure. Next है हमारा care of dentures, definition, equipment, procedure. Okay, next है हमारा care of hands and feet, definition लिखेंगे पहले, फिर पर्पस, इक्विपमेंट्स, प्रोसीजर। नेक्स्ट है हमारा care of eyes, nose and ear, definition, purpose, procedure, care of the eye. Next है हमारा procedure, care of the ear. Next है हमारा procedure, care of the nose. Next procedure है हमारा comfort device, definition, purpose, hot water bag, definition, purpose, foot and elevator का डेफिनेशन, पर्पस। इन सब के भी आप ड्राइंग्स भी बना सकते हैं सारे कंफर्ट डिवाइसेस के। आपको नेट पे भी प्रिंट आउट मिल जाएंगे इनके, अगर आपको प्रिंट आउट लगाना है तो।
मैंने आपको अपनी पूरी फ़ाइल इन डिटेल शो करी है, एक एक चीज़ मैंने जिस तरीके से बनाई है। अगर आपको ऐसे ही बनाना है, जितने प्रोसीजर बनाने आप मेरे में से बना। नेक्स्ट है हमारा एडमिशन प्रोसीजर। ये टॉपिक हमारा एग्ज़ाम में भी आता है। नेक्स्ट है हमारा ट्रांसफ़र प्रोसीजर। डेफिनेशन लिखिए पहले, उसके बाद पर्पसेस लिखे हैं, types of transfer, transfer procedure. Next है हमारा discharge procedure, definition, types, discharge procedure. Next है care of genitalia, definition, purpose, equipment. Next लिखा है प्रोसीजर। नेक्स्ट है हमारा pediculosis treatment, definition, purpose, equipment. Next है हमारा प्रोसीजर। नेक्स्ट है हमारा हेयर वॉश, इसका डेफिनेशन लिखा है हमने, पर्पस लिखा है, इक्विपमेंट। नेक्स्ट हमने लिखा है प्रोसीजर। इस तरीके से यूट्यूब पे किसी ने भी आपको फाइल नहीं दिखाई होगी। नेक्स्ट है वाइटल साइन। बट मैं आपको एक एक पेज दिखा रही हूँ कितना लेंदी लेंदी प्रोसीजर मैंने लिखे हैं, ताकि आप सेम टू सेम लिख सकें। कॉन्ट्राइंडिकेशन भी लिखा है मैंने इसमें, नॉर्मल एडल्ट टेम्परेचर रेंज भी लिखा है।
Side of temper measurement लिखा है मैंने। उसके बाद मैंने लिखा है procedure, normal pulse rate, respiratory rate, characteristic of normal respiration. Next है साइड ऑफ मेजरमेंट। उसके बाद मैंने ब्लड प्रेशर एक्सप्लेन किया है। ब्लड प्रेशर का साइड ऑफ फॉर मेजरमेंट लिखा है मैंने। नेक्स्ट मैंने लिखा है care of pressure areas, back care, definition, purpose, equipment. उसके बाद मैंने लिखा है प्रोसीजर। नेक्स्ट है हमारा केयर ऑफ हेयर। उसके बाद मैंने डेफिनेशन लिखी है, पर्पसेस लिखे हैं, हेयर कॉम्बिंग। देन मैंने इक्विपमेंट्स लिखे हैं, प्रोसीजर लिखा है। ओके, नेक्स्ट है हमारा biomedical waste management, BMW। Next मैंने उसके डेफिनेशन लिखे हैं, इम्पोर्टेंस लिखे हैं। उसके बाद मैंने टाइप्स ऑफ हॉस्पिटल वेस्ट लिखे हैं। उसके बाद मैंने लिखा है colour code, types of biomedical waste. Last मैंने लिखा है सीपीआर, डेफिनेशन लिखी है, पेशेंट असेसमेंट लिखा है। अडल्ट का सीपीआर लिखा है मैंने। नेक्स्ट मैंने चेस्ट कंप्रेशन लिखा है, रेस्क्यू ब्रीथ। सो यहाँ ख़त्म होती है हमारी Practical File Nursing Foundation की। होप आपको मेरी फ़ाइल से कुछ हेल्प मिले एंड मेरी फ़ाइल में जितने भी प्रोसीजर है आप उसमें से कुछ भी लिख सकते हैं।
कुछ टीचर्स टेन लिखने के लिए बोलते हैं, कुछ फिफ्टीन तो कुछ ट्वेंटी फाइव। हमारे टीचर ने ट्वेंटी फाइव लिखने को कहा था। अगर इन ट्वेंटी फाइव में से आपको कोई भी लिखना है तो मैंने सबके प्रोसीजर आपको शो किए हैं, आप वीडियो पॉज करके लिख सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो Like कीजिए, Comment कीजिए, Share कीजिए एंड Subscribe कीजिए एंड bell icon पे Click कीजिए ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.